जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, पितृपक्ष का शनिवार बहुत ही श्रेष्ठ है और देखिए पितृपक्ष में दो शनिवार पड़ रहे हैं, आप दोनों शनिवार के दिन इस उपाय को कर सकते हैं, नहीं तो एक शनिवार के दिन तो अवश्य करें। इससे आपके जीवन में आ रही बाधाएं दूर होंगी, आपके पितर आपसे प्रसन्न होंगे, आपको आशीर्वाद देंगे। और साथ ही अगर आपकी कुंडली में पितर दोष है या पितर आपसे नाराज चल रहे हैं तो अवश्य ही वो आपसे प्रसन्न होंगे और आपकी जो इच्छा है वो शीघ्र पूरी होगी। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने B S sharma family channel को सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, पितर पक्ष में देखिए दो शनिवार हैं, आप किसी भी शनिवार के दिन इस उपाय को कर सकते हैं, नहीं तो दोनों दिन करें तो और भी श्रेष्ठ है। दोस्तों, आपको शनिवार के दिन सुबह स्नान करने के बाद देखिए कच्ची लस्सी में थोड़े से काले तिल और थोड़ा सा मीठा डालकर आपको पीपल पर जल अवश्य चढ़ाना चाहिए। देखिए श्राद्ध पक्ष में पीपल पर पितरों का मतलब वास माना जाता है और साथ ही देखिए शनिवार का दिन है और शनि से संबंधित जैसे राहु केतु से संबंधित अगर आपको परेशानियां चल रही हैं, बाधा उत्पन्न हो रही हैं, तो वो भी शांत होते हैं। तो इसलिए इस दिन आपको पीपल पर मतलब काले तिल डाल के कच्ची लस्सी बनाकर ओम पितृभ्यो तर्पयामि कहते हुए जल अवश्य अर्पित करना चाहिए। और साथ ही आपको एक उपाय बता रहे हैं, इसको करने से निश्चित ही आपके पितर आपसे प्रसन्न होंगे। इस महा उपाय को करने के लिए देखिए आपको एक पापड़ लेना है, जो उड़द का पापड़ आता है वो लेना है और थोड़ी सी आपको दही लेनी है और साथ ही आपको एक मुट्ठी जो साबुत उड़द होते हैं वो लेना है, क्योंकि देखिए जो उड़द होता है वो पितरों का भी माना जाता है और साथ ही देखिए राहु केतु से भी संबंधित होता है। तो इससे करने से निश्चित ही आपके जितने भी ग्रह दोष है वो भी दूर होंगे और आपके पितर भी आपसे प्रसन्न होंगे। दोस्तों, आपको जो पापड़ लिया है उस पर आपको देखिए तीन बार दही के छींटे लगाने हैं या तीन बार आप थोड़ा थोड़ा बिल्कुल जरा जरा सी दही उसके ऊपर डाल दें। और साथ ही आपको एक मिट्टी का दीपक ले लें, सरसों के तेल का दीपक बनाना है और आपको सफ़ेद बाती लगानी है रुई की और आपको पीपल के नीचे मतलब इस दीपक को जलाना है। दोस्तों, उस पापड़ को आपको वहाँ पर पीपल के नीचे रख देना है और उस पापड़ के ऊपर अगर आपके पास कोई भी मीठी वस्तु है, मिठाई है या फिर गुड़ रख सकते हैं, मिश्री रख सकते हैं, वो अवश्य रखें। और साथ ही पीपल की जो जड़ में आपको जो काले उड़द लेके हैं एक मुट्ठी, वो भी अवश्य रखें। वहाँ पर दीपक प्रज्वलित करें और अपने पितरों का ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें कि आपके जिस भी कार्य में आपके रुकावट आ रही है, चाहे संतान प्राप्ति में, धन प्राप्ति में, नौकरी में, किसी तरह की भी आपको रुकावट आ रही है, तो अपनी परेशानी अवश्य बोलें और उनसे प्रार्थना करें कि आपकी जो परेशानी है उसको दूर करने के लिए और आपसे जो भूल चूक हो गई है उसकी क्षमा याचना अवश्य मांगे। अपने पितरों के नाम से ये दीपक जलाना है। यकीन मानिए आपकी जो परेशानी है वो अवश्य दूर होगी और आपके पितर भी आपसे प्रसन्न होंगे और आपको आशीर्वाद देंगे।
इस तरह से अपने पितरों से प्रार्थना अवश्य करें, उनको प्रणाम करें और साथ ही पीपल की सात परिक्रमा आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहते हुए या ओम श्रम शनिश्चराय नमः कहते हुए अवश्य लगाएं। दोस्तों, इस तरह से अगर आप पीपल पर पितरपक्ष में शनिवार के दिन दीपक जलाते हैं, अपने पितरों से मतलब प्रार्थना करते हैं, अपनी परेशानी बताते हैं, तो यकीन मानिए आपकी जो परेशानियां हैं, रुकावटें हैं, वो अवश्य ही दूर होंगी और आपकी जो मनोकामना है अपने पितरों के आशीर्वाद से अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, इस उपाय को आप दोनों शनिवार करें तो बहुत ही श्रेष्ठ है, नहीं तो एक शनिवार तो अवश्य करें। और साथ ही इस दिन दोस्तों आप कुत्तों को रस या फिर आप कोई भी बिस्किट वगैरह अवश्य डालें। और साथ ही शनिवार का दिन है तो शनिदेव के आगे भी एक सरसों के तेल का दीपक अवश्य जलाएं। देखना आपकी कुंडली के जितने भी ग्रह दोष हैं वो तो दूर होंगे, पितर दोष भी दूर होंगे और अपने पितरों का आशीर्वाद आपको अवश्य ही प्राप्त होगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।